हेलो एवरीवन, आज हम Simin Behbahani की poem it's time to mow the flowers के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले पोइट के बारे में जान लेते हैं। तो Simin Behbahani है जो, वो एक prominent Iranian contemporary poet, lyricist और एक्टिविस्ट हैं और वो अपनी पोएम के जो गज़ल स्टाइल है उसके लिए जानी जाती हैं। उनके कुछ वर्क्स के नाम हैं marble, paper dress, a cup of sin etcetera. तो स्टार्ट करते हैं पोएम से। It's time to mow the flowers, don't procrastinate, fetch the sickle, come, don't spare a single tulip in the fields. तो यहाँ पे जो फ्लावर्स हैं, ब्लॉसम्स हैं, ग्रास हैं, जो इन सब का एक सिंबल है, वो पोइट्री, क्रिएटिविटी और राइटर्स के ड्रीम्स को रिप्रेजेंट करता है कि ठीक है, अब कोई आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, अपनी सिकल्स को, जो एक you know instrument type होता है घास वगैरह काटने के लिए, तो सिकल को फेच करिए और जो सारे ट्यूलिप्स के फ्लावर हैं उनको काट दीजिए। मतलब वो ओपनली चैलेंज कर रही हैं वहाँ के जो गवर्नमेंट है उसको या फिर जो अथॉरिटी है वहाँ पे उसको कि ठीक है आइए और जो हमारी क्रिएटिविटी है, जो हमारी पोएट्री है, उसको आके मार दीजिए। The meadows are in bloom, who has ever seen such insolence, the grass is growing again, step nowhere else but on its head. कि जो आप हमें क्रश करते जा रहे हैं ना, हम तो फिर उठ जाएंगे। अब ठीक है, आप हमारे जो हेड्स हैं उनको क्रश करने की कोशिश कीजिए। मतलब जो हमारे अंदर का इंटेलेक्चुअल सा स्पिरिट है, जो हमारे अंदर का टैलेंट है, जो हमारा थिंकिंग कैपेसिटी है, उसको लाइक उसको क्रश कीजिए। जब तक आप उसको क्रश नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं हो सकता। आप हमें मारते रहेंगे, हम फिर से उठते रहेंगे। तो बहुत ही रिवोल्टिंग सा ये पोएम है जिसमें वो चैलेंज करती है अथॉरिटीज़ को ताकि वो डेलिबरेटली सारे वेपन्स लेके आएँ उस ग्रास और फ्लावर्स के against, so that they can cut them away. Blossoms are opening on every branch, कि हर जो घर है वहाँ से हर जगह से जो ओपन you know minds हैं वो ओपन हो रहे हैं। अब लोग हैं जो उस चीज़ों को समझ रहे हैं, exposing the happiness in their hearts and they have a spirit, एक पॉजिटिव स्पिरिट है उनके हार्ट्स में। Such colourful exhibition must be stopped, कि ये जो स्पिरिट है ना उसको आपको रोक लेना चाहिए। मतलब वो दिखा रही हैं कि we can be you know harmful to, या फिर आपको हमसे डरना चाहिए, इस तरह का एक स्पिरिट सा दिखा रही हूँ, revolting spirit. Bring your scalpels to the meadow to cut out the eyes of the flowers, कि आइए जो फ्लावर्स की आइज़ हैं उनको काट दीजिए। मतलब कि क्लोज़ कर दीजिए हर एक उस आँख को जो कि गवर्नमेंट के एक्शन को देख रही है और समझ रही है कि रियलिटी क्या है। मतलब ब्लाइंडली वो चीज़ों को फॉलो नहीं कर रहे कि ठीक है एक सरकार है उसकी बात हमें माननी है, वो चीज़ें वहाँ पे नहीं हो रही हैं। अब पीपल are becoming aware कि क्या वहाँ पे इश्यूज़ हैं और उनको कैसे सॉल्व करना है, तो लोग उस चीज़ को समझ रहे हैं। So that none may see or desire, let not a seeing eye remain, कि ताकि कोई देखेगा नहीं तो उन चीज़ों को समझ नहीं पाएगा। तो ठीक है, हर, हर एक आँख को ना बंद कर दीजिए, अब लोगों को समझ में नहीं आना चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं। I fear the narcissus spreading its corruption, stop its displaying in a golden bowl on a six sided tray. कि जो करप्शन है ना उसके डिस्प्ले को आप छुपाने की अब कोशिश मत करिए।
क्योंकि जो वो चीज़ें हैं वो लोगों को समझ आ रही हैं, तो you just can not hide it away, आप उसको कुछ और रिप्रेजेंट करके उस चीज़ को छुपा नहीं सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ उन्होंने बताई है। What is the use of your axe if not to chop down the elm tree, in the maple's branches allow not a single bird a moment's rest. तो वो चैलेंज करती है, not even to you know एक मोमेंट ऑफ रेस्ट नहीं देना है किसी बर्ड को ताकि वो अपने यू नो नेस्ट में ना रह सके। इन द सेंस कि किसी को इतना रेस्ट मत दो, किसी को इतना पीस मत दो तुम कि वो सोच सके। सो शी इम्प्लाइज है कि किसी को भी कुछ काम मत करने दो, सबका स्पिरिट तोड़ दो ताकि कोई भी लोग तुम्हारे खिलाफ कोई भी आवाज़ ना उठा सके। तो इस तरीके से वो ओपनली चैलेंज कर रही हैं उनको कि भाई कुछ भी करो, you have to break our spirits, otherwise हम तुम्हें ब्रेक कर देंगे। लास्ट में वो बोलती हैं my poems and the wild mint be a message and perfumes, कि जो मेरी पोएम्स हैं उनके अंदर एक बहुत अलग सा मैसेज है। Don't let them create a riot with their wild singing, कि जो हमारे मैसेजेस हैं, जो हमारा ब्रेन है, जो हमारा टैलेंट है, उससे कोई राइट मत होने दो, मतलब कि लोगों तक हमारे मैसेज को मत पहुंचने दो। My heart is greener than green, इसका मतलब है कि I have strength to fight back. तो वो मैंने पहले बताया कि ओपनली चैलेंज कर रही हैं टू किल देम, क्योंकि अग-, वो उनको ना क्या कह रही हैं कि अगर आप हमें नहीं मारेंगे तो will kill you, you know she is challenging the enemies, equating herself with the renewal, कि I am the renewal and regenerating the hope of the spring, कि जो स्प्रिंग का एक रिजनरेशन होता है ना कि हाँ something is gonna take place और कुछ नया होगा, तो इस तरीके से वो बता रही हैं फ्लावर्स, ग्रीनरी एंड ये सारे सिंबल्स का यूज़ करके कि I will be bringing a revolution. वो बोलती हैं कि अगर मेरा मैसेज ऐसे ही फैलता रहा तो लोगों के अंदर एक, अ, रिवो-, यू नो, रिवोल्यूशन की भावना आ जाएगी and people will stand against you. So she say that flowers sprout from the mud and water of me be, my being, don't let me stand if you are the enemies of the spring, कि तुम मुझे क्रश कर दो अगर तुम कोई भी एक तरह का यू नो रिवोल्यूशन नहीं चाहते, कोई रिवोल्ट नहीं चाहते तो क्रश मी। तो जो पोएट हैं वो अपनी पोएम में क्रूएल और जो एनार्किक फोर्स है वहाँ पे अथॉरिटी में उसके बारे में दिखाती हैं कि जो एक सोशल पॉलिटिकल अपहेवल चल रहा है उससे जो क्रिएटिव माइंड्स है वो ही लड़ सकते हैं। We can not stand with arms against the power, हमें जो अपनी क्रिएटिविटी है, जो अपना इंटेलेक्चुअल पावर है उससे ही लड़ना होगा। We have to you know bring a revolt इन चीज़ों से लड़ने के लिए। तो ये पोएम भी बहुत ही एक रिवोल्टिंग से फोर्स से एंड होता है। So that was all about the poem. Thank you.